हाँ जी भाई साहब, क्या हाल है? Welcome back to the channel. मेरा नाम है तो बॉस, आज के इस वीडियो में मैं तुम्हें सात काफ़ी चुम्मेश्वरी Android apps के बारे में बताने वाला हूं एंड ये सारे apps इतने कमाल के हैं कि इन्हें देखने के बाद आपके मुंह से यही निकलेगा।
बमन बमन। Thank you.
वैसे अगर वीडियो कमाल की होने वाली है तो लाइक टारगेट भी कमाल का होना चाहिए। तो आज के इस वीडियो पे दो घंटे के अंदर एक हज़ार छह सौ के लाइक टारगेट को कंप्लीट करना है। तो अगर लाइक टारगेट कंप्लीट कर देते हो ना तो फिर
शाम को तुम्हारे लिए कैंटीन में चाय और समोसा।
तो बिना कंजूसी के जल्दी से आप अपना काम शुरू कीजिए। फिलहाल हम अपना कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो भैया sit back, relax and watch the video till the very end. देखो यार, आप लोगों का एक बहुत ही कॉमन सा रिक्वेस्ट रहता है कि फॉरेन कंट्री के नंबर से व्हाट्सएप कैसे बनाएं। लेकिन रिक्वेस्ट जितना सिंपल है इसका प्रोसेस उतना ही टेढ़ा होता है एंड इसी वजह से मैंने अपने चैनल पे इस टॉपिक को लेकर के मल्टीपल वीडियोज भी बनाई है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना कि ये ट्रिक टाइम टू टाइम काम करना बंद कर देता है और इसी वजह से आज फिर से मैं आप लोग के लिए एक दूसरा ट्रिक लेके आ गया हूँ। तो इस प्रोसेस को जरा ध्यान से सुनना, वरना ये ट्रिक अच्छे से अप्लाई नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको नेक्स्ट प्लस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है।
साहब आपका आवाज किधर देखेला लगता है मेरे को।
हाँ I know, मैंने इस ऐप के बारे में आपको पहले भी बताया, लेकिन आज जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ वो थोड़ा डिफरेंट है। तो एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करना है एंड then यहाँ आपको इस ऑप्शन गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना होगा। अब देखो, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन शो होंगे, तो आपको यहाँ साइन इन विद गूगल पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन शो हो जाएंगे, पहला है ऐड मोबाइल नंबर एंड दूसरा है ऐड ईमेल एड्रेस। तो आपको यहाँ इस second option add email address पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दो। इतना करने के बाद आपके ईमेल एड्रेस पे कोड जाएगा जिसे आपको यहाँ पे एंटर करना है। फिर आपको यहाँ पे एक स्टेट चूज करना होगा, तो आप अपने श्रद्धा अनुसार कुछ भी चूज कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे काफी सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। लाइकवाइज आपको एक एरिया कोड भी चूज कर लेना है और इतना करने के बाद आपको गेट अ कस्टम नंबर पे क्लिक करना है और बस इतना करते ही आपको यूएस का एक नंबर अलॉट कर दिया जाएगा। अब आपको इसी नंबर को व्हाट्सएप पे एंटर करना है एंड कंट्री कोड में प्लस वन टाइप कर देना। लेकिन एक चीज मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि कभी कभी नंबर एंटर करने के बाद एरर शो हो जाता है, तो आपको यहाँ पे आपको सिंपली डिडंट रिसीव कोड पे क्लिक करना होगा।
सबसे पहले घबराना नहीं है।
लेकिन यहाँ पे जो एसएमएस वाला फीचर है ना वो वर्क नहीं करता है एंड कॉलिंग का टाइमर ज्यादा रहता है, तो ऐसे में आपको एसएमएस टाइमर के एंड होने का वेट करना होगा। और एक बार जब एसएमएस का टाइमर कंप्लीट हो जाए तो आप रीसेंड एसएमएस पे क्लिक करो एंड जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ना आपके कॉलिंग का टाइमर एक घंटे से घट के चार मिनट का हो जाएगा। तो बस चार मिनट का वेट करो और उसके बाद कॉल मी के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। उस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा वेट करना होगा एंड आपको इस ऐप पे एक कॉल या फिर एक वॉइस मेल आ जाएगा।
Your verification code is nine zero one two eight one.
तो बस आपको उस कोड को सुन के यहाँ पे एंटर कर देना है और बस आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। एंड अब आप इस व्हाट्सएप अकाउंट का यूज अपने दोस्तों के साथ प्रैंक वगैरह करने के लिए कर सकते हो या फिर कुछ दूसरा इंपॉर्टेंट वर्क करने के लिए भी कर सकते हो जहाँ पे आपको अपना नंबर शो नहीं करना है। लेकिन एक बात यहाँ पे ध्यान में रखना कि एक बार व्हाट्सएप अकाउंट बनने के बाद आपको उसमें टू स्टेप वेरिफिकेशन को इनेबल कर देना है और अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो चांसेस are कि आपका वो नंबर कुछ दिनों में ऑटोमेटिकली व्हाट्सएप से लॉग आउट हो जाए। तो सारे प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद टू स्टेप वेरिफिकेशन को डेफिनेटली से इनेबल कीजिएगा। तो बहुत ही ईजी एंड वर्किंग ट्रिक है, डेफिनेटली से ट्राई आउट करना।
हाँ जी भैया, अगर आपको किसी को कॉल करना है और अगर आप नहीं चाहते हो कि सामने वाले बंदे को आपका नंबर शो हो, then इस नेक्स्ट एप्लीकेशन का यूज़ करके आप किसी को भी कॉल कर सकते हो, वो भी बिना किसी नंबर के।
मैं नहीं मानता।
तो देखो, ऐसा करने के लिए आपको फिक्स लाइन ऐप को इंस्टॉल करना होगा। ये एक safe, secure and 100% free calling app है। एंड मजे की बात बताऊं, ये ऐप फ्री होने के साथ साथ बिना किसी एड्स के आता है। तो अब मुद्दे की बात करते हैं। तो इस एप्लीकेशन में जो भी कॉलिंग होते हैं ना, वो एक लिंक के थ्रू होता है। तो आपको सिंपली इस ऐप को ओपन करना है एंड यहाँ इस ऑप्शन माई लिंक्स पे क्लिक करो। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन दिख जाएंगे। तो जनरल कॉल करने के लिए आपको यहाँ इस first option fix line one link को शेयर करना होगा, जिस पे क्लिक करके कोई भी बंदा आपको कॉल कर सकता है। एंड ऐसे में आपका नंबर भी शो नहीं होगा एंड आप उससे आराम से बात भी कर लोगे। एंड इस कॉल को करने के लिए ये जरूरी नहीं है कि सामने वाले बंदे के फोन में भी ये ऐप इंस्टॉल हो। अगर उसके फोन में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं भी है ना, फिर भी आप कॉल कर सकते हो, जो कि एक काफी सही चीज है। लेकिन इस लिंक पे क्लिक करके 24 घंटे के अंदर कोई भी आपको कॉल कर सकता है। लेकिन अगर आप इस लिंक को शेयर करोगे तो आपको सिर्फ nine A M to five P M के बीच ही कोई कॉल कर पाएगा। लाइकवाइज सीक्रेट कॉल ऑप्शन को चूज करने से आपका कॉल हिस्ट्री यहाँ पे रजिस्टर नहीं होगा एंड आप वॉइस कॉल के साथ साथ यहाँ पे वीडियो कॉल भी इजिली कर पाओगे। तो यार ये बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है। अगर आप बिना अपना नंबर शेयर किए किसी के साथ भी बात करना चाहते हो तो ऐसे केस में आप इस एप्लीकेशन को डेफिनेटली से इंस्टॉल कीजिएगा। वैसे यार अगर आपको वीडियो में मजा आ रहा ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में बस ये टाइप कर दीजिए।
Oh my God! Wow!
हाँ जी, बेस्ट लिस्ट की नेक्स्ट एप्लीकेशन है जेस्चर शूट। तो बेसिकली इस एप्लीकेशन का यूज़ करके आप अपने फ़ोन में इतने सारे फीचर्स झोंक सकते हो ना कि आप खुद कंफ्यूज कर जाओगे कि आपका फ़ोन इतना पावरफुल कैसे हो गया। तो बेसिकली ये ऐप आपको अलाउ करता है टू सेट अनलिमिटेड एक्शंस, जिसे बाद में pre defined gesture and shortcuts के थ्रू एक्सेस किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल आप अपने फ़ोन पे डबल वेव करके साउंड रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो कोई पर्टिकुलर अल्फाबेट ड्रॉ करके ऐप ओपन कर सकते हो, या फिर फोन शेक करके आप मोटोरोला फोन की तरफ फ्लैश लाइट भी ऑन कर पाओगे। एंड इसी तरह यार आप इसमें काफी सारे एक्शन सेट करके यूज कर सकते हो। एंड ये कंप्लीटली आपके प्रेफरेंस पे डिपेंड करता है कि आपको कौन से जेस्चर पे कौन सा एक्शन चाहिए। और अगर मैं आपको जेन्युइनली बताऊं ना तो इसमें मल्टीपल जेस्चर्स क्रिएट हो सकता है एंड पॉसिबिलिटी काफी ज्यादा है। तो इसी वजह से अगर मैं वो सब कुछ बताने बैठ गया ना तो बहुत ही टाइम लग जाएगा। तो आप खुद यूज करो, आपको ऑटोमेटिकली आइडिया लग जाएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। देखो यार, एक सच जो सभी को पता है कि ट्रू कॉलर अनडाउटेडली एक लीडिंग कॉलर आइडेंटिफिकेशन ऐप है, लेकिन जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, ठीक उसी तरह ट्रू कॉलर की भी कहानी कुछ उसी तरह है। इकोनॉमिक टाइम्स ऑफ इंडिया ने एक रिपोर्ट तैयार किया था जिसमें उनका कहना था कि 300 मिलियन ट्रू कॉलर यूजर्स, जो ग्लोबली ट्रू कॉलर के टोटल कस्टमर बेस का एटलीस्ट 60% है, उनका डेटा बेचा जा रहा है। एंड ये रिपोर्ट थोड़ी पुरानी है, तो चांसेस are कि आज के टाइम में ये नंबर्स और भी ज्यादा हो।
अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा।
तो इसका मतलब इस एप्लीकेशन में number of privacy and security issues हैं। तो इसी वजह से आज मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं जिसकी हेल्प से आप अपने डेटा को ट्रू कॉलर से कंप्लीटली रिमूव कर सकते हो। तो ऐसा करने के लिए आपको ट्रू कॉलर के सेटिंग्स में आना है एंड then यहाँ इस ऑप्शन प्राइवेसी सेंटर पे क्लिक करो। फिर आपको यहाँ थोड़ा स्क्रॉल करना है और उसके बाद इस option restrict processing my data पे क्लिक करके येस पे क्लिक कर दो और बस आपका एक स्टेप कंप्लीट हो गया। अब इतना करने के बाद आपको true caller dot com slash unlisting को गूगल पे सर्च करना है और फिर यहाँ पे अपना फोन नंबर एंटर करने के बाद इस कैप्चा को फिल करना होगा और उसके बाद इस ऑप्शन अनलिस्ट पे क्लिक कर दो और बस आपका काम हो गया।
अब आपका कंप्लीट डेटा ट्रू कॉलर से रिमूव हो चुका है। तो अगली बार जब भी ट्रू कॉलर इंस्टॉल कीजिएगा तो सबसे पहले एक बार अपनी प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के बारे में सोच लीजिएगा। वैसे यार अगर वीडियो में मजा आ रहा ना तो क्या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब किया या नहीं?
नहीं। <laughs> ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार।
तो प्लीज़ यार कुछ अच्छा करो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए और हाँ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। हाँ जी, वेस्ट लिस्ट की नेक्स्ट एप्लीकेशन है कॉमेटीन। तो अगर आपको अपने प्रोडक्टिविटी को ऑप्टिमाइज करके अपने एंड्रॉइड एक्सपीरियंस को इंप्रूव करना है तो ऐसे केस में आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको number of tweaks and tricks देखने को मिल जाएंगे। हालांकि ये ऐप 2019 में रिलीज हुआ था एंड उस टाइम पे जब मैंने इस एप्लीकेशन के बारे में बताया था तो उस वक्त इसमें ज़्यादा मॉड्यूल्स अवेलेबल नहीं थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब इसमें आपको काफ़ी सारे मॉड्यूल्स देखने को मिल जाते हैं। लाइक नॉर्मली आप अपने फ़ोन के होम स्क्रीन या किसी भी ऐप को 90 डिग्री, 180 डिग्री या 270 डिग्री तक रोटेट नहीं कर सकते हो, लेकिन इसमें बेटर रोटेशन ऑप्शन को इनेबल करके आप ऐसा आराम से कर पाओगे। एंड इसके अलावा इसमें आपको एम्बिएंट डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका फोन एम्बिएंट डिस्प्ले सपोर्ट नहीं करता है तो आपको यहाँ पे मल्टीपल डिजाइन देखने को मिल जाएंगे, जिसका यूज आप यहाँ से कर सकते हो, जो देखने में बहुत ही सही लगता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे ऐप लॉकर का ऑप्शन मिलता है, कैफीन का ऑप्शन मिल जाता है, कॉमेटिन सिंक का ऑप्शन मिल जाएगा एंड और भी बहुत कुछ। लाइक अगर आपको अपने फोन के ब्राइटनेस को नॉर्मल से भी कम करना है तो उसका भी प्रबंध इस एप्लीकेशन में किया गया है। लाइकवाइज यहाँ इस ऐप की हेल्प से एक पैरेलल एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हो, जिससे आपके एक फोन में डबल स्पेस क्रिएट हो जाएगा। एंड इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो जो चीजें आप मल्टीपल apps को इंस्टॉल करके पहले किया करते थे वो अब आप एक सिंगल ऐप की हेल्प से कर पाओगे, जो कि डायनेमिक मॉड्यूल्स की हेल्प से पॉसिबल है, जिसके बारे में गूगल ने 2019 में अनाउंस किया था। तो काफी कमाल का एप्लीकेशन है, डेफिनेटली इंस्टॉल कीजिएगा। हाँ जी, बेस्ट लिस्ट की नेक्स्ट एप्लीकेशन है ट्रेबल चेक। तो बेसिकली इस एप्लीकेशन का यूज करके आप अपने फोन में project treble support, AB system update support, CPU architecture and system as root support check कर सकते हो, जिसके हेल्प से आप ये डिटरमाइन कर पाओगे कि आपको कौन सा जेनरिक सिस्टम इमेज अपने फोन को फ्लैश करने के लिए यूज करना चाहिए। लेकिन ट्रेडिशनल सिस्टम ऐसा नहीं होता था, पहले आपको डिवाइस इन्फॉर्मेशन जानने के लिए एंड्रॉइड डीबग ब्रिज या फिर टर्मिनल एमुलेटर का यूज करना पड़ता था, लेकिन अब इस एप्लीकेशन की हेल्प से ये प्रोसेस बहुत ही ईजी हो गया। आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है एंड ये ऐप आपको सारे रिजल्ट शो कर देगा। तो अपने डिवाइस के लिए जीएसआई चेक करने के लिए ये सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है, तो एक बार इस एप्लीकेशन को डेफिनेटली से ट्राई आउट कीजिएगा। देखो यार, काफी टाइम क्या होता है ना कि आपने अपने लॉक स्क्रीन या होम स्क्रीन पे कोई वॉलपेपर लगाया होता है एंड गलती से वो वॉलपेपर आपके फोन से डिलीट हो गया या फिर वो एप्लीकेशन ही आपने डिलीट कर दी। अब ऐसे में उस वॉलपेपर को वापस से खोज के निकालना बहुत ही मेहनत का काम होता है।
बात तो सही है। <laughs>
तो इस चीज़ से बचने के लिए आप गेट करंट वॉलपेपर ऐप का यूज़ कर सकते हो एंड इसे आपको प्रिंस साइनी ने रिकमेंड किया है, सो थैंक्स ब्रो। तो बेसिकली ये ऐप आपके wallpaper and lock screen wallpaper को रिट्रीव कर देता है विदाउट लूजिंग एनी क्वालिटी, जिसे आप वापस से अपने फोन में सेव कर सकते हो एंड इसके लिए आपको फिर से उस ऐप को खोजने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बहुत ही यूजफुल एप्लीकेशन है, डेफिनेटली इसे इंस्टॉल कीजिएगा। तो बस इतना ही था इस वाले वीडियो में। अगर वीडियो यहाँ तक देख लिए हो तो लाइक का बटन टूट जाना चाहिए और हाँ सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक के लिए एक चुम्मेश्वरी भरा प्यार और हाँ खुश रहो और खुशियाँ बांटते रहो।